नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel education for India में। आज हम आप लोगों को UPTET और CTET ऑल स्टेट TET से रिलेटेड साइंस विषय से संबंधित पेपर टू का एक नया टॉपिक लेकर आए हैं, जिसका नाम है, टॉपिक का नाम states of matter. इससे रिलेटेड मैंने Part 1 पहले ही आपको अपलोड कर दिए हैं। यदि आप लोगों ने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको वीडियो के लास्ट में लिंक मिल जाएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, आप उसमें से भी जाकर वीडियो को देख सकते हैं। आज हम आप लोगों को Part 2 के बारे में बताएंगे। उससे state of matter से रिलेटेड 10 और क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट हैं वो मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ। यदि आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ ही बेल आइकन पे भी क्लिक करिएगा ताकि आपको आगे के पार्ट्स के वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए आते हैं अपने टॉपिक पर। क्वेश्चन नंबर 1, निम्न स्तंभों को सुमेलित कीजिए। स्तंभ 1 को स्तंभ 2 में सुमेलित करना है, जिसमें ए है वाष्पीकरण, बी है ऊर्ध्वापातन, सी हिमांक, डी गलनांक। इसमें स्तंभ 2 में जो प्रक-, ये सारी प्रक्रिया है, इसमें जो परिवर्तन है, 1 नंबर में दिया है द्रव का गैस में, 2 नंबर में है गैस का द्रव में, 3 नंबर में है ठोस का गैस में, 4 नंबर का है ठोस का द्रव में, 5 का है द्रव का ठोस में। तो स्तंभ 1 को स्तंभ 2 से मैच करना है कि ये ये प्रक्रिया किसमें, किस किस में परिवर्तन से होने से ये ये प्रक्रिया होती है। तो पहला है वाष्पीकरण। वाष्पीकरण की जो प्रक्रिया होती है वो होता है द्रव का गैस में जब परिवर्तन होता है, तो द्रव का गैस में परिवर्तन होने की प्रक्रिया को वाष्पीकरण करते हैं। ये सारा जो अभी हम आपको टॉपिक बता रहे हैं, प्रक्रिया बता रहे हैं, यदि आप हमारा पहला वीडियो देखेंगे तो आपको ये चीज़ और क्लियर हो जाएगा, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे state of matter का टॉपिक है जो फर्स्ट वीडियो में डिस्क्राइब किया है। नेक्स्ट बी ऑप्शन जो है ऊर्ध्वापातन, सब्लिमेशन। इसका सब्लिमेशन क्या होता है, किस में परिवर्तन हो सकता है, ठोस का गैस में परिवर्तन क्या कहलाता है, सब्लिमेशन कहलाता है। तो बी का जो मैच होगा वो होगा तीन, तीसरे नंबर स्तंभ 2 से। नेक्स्ट सी है हिमांक। हिमांक का होगा द्रव का ठोस में परिवर्तन। जब द्रव ठोस में परिवर्तित होता है तो उस प्रक्रिया को बोलते हैं हिमांक। फिर डी है गलनांक। डी का होगा ठोस का द्रव में। जब ठोस का परिवर्तन द्रव में होता है तो ये प्रक्रिया कहलाती है गलनांक। तो अभी हम आपको जो जो मैच करा है उसका ऑप्शन जो है, 4 ऑप्शन है इस क्वेश्चन का, ऑप्शन नंबर 1, 2, 3, 4। तो इसमें जो सही ऑप्शन है मैच कर रहा है ऑप्शन नंबर 2, जिसमें ए का पहला है, बी का तीसरा, सी का पांचवा और डी का चौथा है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, शुद्ध जल का गलनांक होता है। तो इसमें चार ऑप्शन है। Option number one hundred degree centigrade, option number two zero degree centigrade, option number three five degree centigrade, option number four seventy eight point three degree centigrade. तो शुद्ध जल का जो गलनांक होता है वो होता है zero degree centigrade. Next question, निम्न में से हाइग्रोस्कोपिक है। तो हाइग्रोस्कोपिक क्या होते हैं वो हम पहले आपको बता देते हैं कि एक पदार्थ, कोई भी एक पदार्थ यदि प्रस्वेद मीन्स नमी अवशोषक हो, जिसे डेलिक्वेशेंट कहते हैं, वो क्या होते हैं? हाइग्रोस्कोपिक मीन्स हाइड्रेट बनाने वाले होते हैं। फॉर एग्जाम्पल में जैसे अमोन, सोडियम हाइड्रोक्साइड और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। तो यहाँ पे भी आपके पास चार ऑप्शन है। पहला सोडियम हाइड्रोक्साइड, दूसरा जो है कैल्शियम कार्बोनेट, तीसरा कैल्शियम ऑक्साइड, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा option number one sodium hydroxide. Next question, LPG द्रवित पेट्रोलियम गैस है। इसमें भी आपका चार ऑप्शन दिया गया है। पहला मिश्रण, दूसरा यौगिक, तीसरा तत्व, चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो एलपीजी होता है वो होता है हाइड्रोकार्बन गैसों का मिश्रण, जैसे प्रोपेन और ब्यूटेन। तो एलपीजी क्या होता है? एक हाइड्रोकार्बन गैसों का मिश्रण होता है। तो इसमें जो हमारा ऑप्शन है ऑप्शन नंबर वन मिश्रण जो होगा मिक्सचर, ये सही ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा समांगी मिश्रण है? तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि समांगी मिश्रण क्या होते हैं। समांगी मिश्रण वे होते हैं जब किसी मिश्रण के अवयव संपूर्ण मिश्रण में समान रूप से वितरित होते हैं, अर्थात मिश्रण में स्थित जो भी अवयव होते हैं उनके मिश्रण के प्रत्येक भाग में अनुपात समान होता है, तो मिश्रण क्या कहलाता है? समांगी मिश्रण कहलाता है। जैसे वायु, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि गैसों का समांगी मिश्रण है। जैसे जल में नमक का विलयन तथा मिश्र धातु भी समांगी मिश्रण है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है, पहला स्टार्च और शर्करा, दूसरा मेथनॉल और जल, तीसरा ग्रेफाइट एवं चारकोल और चौथा कैल्शियम कार्बोनेट एवं कैल्शियम बाइकार्बोनेट। तो इसमें जो समांगी मिश्रण है इसमें option number two is the right answer, methanol और जल। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा टिंडल प्रभाव को प्रदर्शित करेगा? तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि टिंडल प्रभाव क्या होता है। किसी कोलाइड विलयन में उपस्थित कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन होने की परिघटना टिंडल प्रभाव कहलाता है। और टिंडल प्रभाव में जो कोलाइड विलयन उपस्थित होता है वो कोलाइड विलयन स्टार्च विलयन हो सकता है। तो इसमें भी चार ऑप्शन है, नमक का घोल, कॉपर सल्फेट का विलयन, स्टार्च विलयन और चौथा उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका option number three is a right answer, starch विलयन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलाइड विलयन। तो कोलाइड विलयन में चार ऑप्शन दिए गए हैं कि क्या होते हैं। तो सबसे पहले हम आपको कोलाइड विलयन क्या होते हैं वे बता देते हैं। वे विलयन जिनमें विलेय के कणों के आकार एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के मध्य होता है कोलाइड कहलाते हैं और ये विषमांगी विलयन होते हैं। ये वे विलयन जिनमें विलेय के कणों का आकार एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के मध्य होता है और वे कोलाइड कहलाते हैं और ये विषमांगी विलयन होते हैं। तो ये हो गया हमारा कोलाइड। अब इसमें ऑप्शन दिया गया है कि कोलाइड विलयन क्या है। पहला, ये समांगी मिश्रण है। तो अभी अभी हमने जाना कि कोलाइड विलयन क्या होते हैं, विषमांगी मिश्रण होते हैं, तो ये तो होगा ही नहीं फर्स्ट ऑप्शन। सेकंड ऑप्शन दिया है कि कोलाइड विलयन के कणों का आकार एक नैनोमीटर से कम होता है तथा कणों को छानन विधि द्वारा पृथक किया जा सकता है। तो अभी अभी हमने पढ़ा है कि कोलाइड विलयन के जो कणों का आकार होता है एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बीच होता है, तो ये ऑप्शन भी गलत है। तीसरा है कोलाइड विलयन अस्थायी होता है, नहीं, कोलाइड विलयन जो होता है हमारा स्थायी होता है, तो ये ऑप्शन भी गलत है। चौथा ऑप्शन है कणों का आकार एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बीच होता है तथा कणों को अपकेंद्रीकरण तकनीक द्वारा पृथक किया जाता है। ये ऑप्शन हमारा सही ऑप्शन है, तो right answer is option number four. Next question, question number eight, निम्न में से कौन सा तथ्य भौतिक परिवर्तन के लिए सत्य है? तो भौतिक परिवर्तन के लिए कौन सा तथ्य सत्य है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो सबसे पहले हम आपको बता देते हैं कि भौतिक परिवर्तन होते क्या हैं। ऐसे परिवर्तन जिनमें किसी पदार्थ के भौतिक गुण में परिवर्तन हो जाता है तथा कोई नया पदार्थ नहीं बनता, भौतिक परिवर्तन कहलाते हैं। एक बार फिर से बोल देते हैं, ऐसे परिवर्तन जिनमें किसी पदार्थ के भौतिक गुणों में परिवर्तन हो जाता है तथा कोई नया पदार्थ नहीं बनता, भौतिक परिवर्तन कहलाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जल में जब नमक घोला जाता है तो रासायनिक रूप से नमक परिवर्तन नहीं होता, अतः यह एक भौतिक परिवर्तन है। इसी प्रकार नमक को वायु में खुला छोड़ने पर भी कोई रासायनिक परिवर्तन नहीं होता। आपको एक चीज़ और बता देते हैं भौतिक परिवर्तन के लक्षण कि भौतिक परिवर्तन प्रायः अस्थायी होते हैं और प्रक्रिया केवल तब तक होती है जब तक कि प्रक्रिया का कारण रहता है। प्रक्रिया का कारण हट जाने से प्रक्रिया उत्क्रमित हो जाती है, अर्थात भौतिक परिवर्तन उत्क्रमणीय होते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन में आते हैं, ये जो चार ऑप्शन है, पहला है भौतिक परिवर्तन अस्थायी होते हैं तथा उत्क्रमिक हो सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है भौतिक परिवर्तन के दौरान अवयवों का संगठन परिवर्तित होता है। तीसरा ऑप्शन है भौतिक परिवर्तन के दौरान ऊर्जा अवशोषित नहीं होती है। चौथा ऑप्शन है भौतिक परिवर्तन के दौरान तत्वों का यथार्थ समाप्त हो जाता है। तो अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा कि भौतिक परिवर्तन क्या होते हैं, अस्थायी होते हैं और ये उत्क्रमिक हो सकते हैं। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर वन, भौतिक परिवर्तन अस्थायी होते हैं तथा उत्क्रमिक हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से किसमें भौतिक परिवर्तन नहीं है?
ऑप्शन नंबर वन लोहे का पिघलना, ऑप्शन नंबर टू लोहे में जंग लगना, ऑप्शन नंबर थ्री लोहे की छड़ का मुड़ना, ऑप्शन नंबर फोर लोहे को खींचकर तार बनाना। तो लोहे का पिघलना ये भौतिक परिवर्तन है, लोहे में जंग लगना ये एक हमारा भौतिक परिवर्तन नहीं है, ये एक रासायनिक परिवर्तन है। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर टू लोहे में जंग लगना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित दशाओं में से एक किसी एक के रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती है। तो रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती है, इसमें भी चार ऑप्शन है। पहला, खाने का नमक वायु के संपर्क में आता है, दूसरा, कोयला वायु में जलता है, तीसरा, सोडियम को जल में डाला जाता है, चौथा, लोहे को आर्द्र वायु में रखा जाता है। तो हमने आपको बताया था कि रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती तो मतलब भौतिक अभिक्रिया होगा। तो खाने का नमक वायु के संपर्क में आने से क्या होता है, भौतिक परिवर्तन होता है, रासायनिक परिवर्तन नहीं होता है, रासायनिक अभिक्रिया नहीं होती है। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर वन, खाने का नमक वायु के संपर्क में आता है। तो ये थे हमारे CTET 2018 से रिलेटेड पेपर टू के लिए साइंस सब्जेक्ट से टॉपिक states of matter के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, जो पार्ट टू है। पार्ट वन मैंने ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ और नेक्स्ट पार्ट थ्री को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर क्लिक कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से नेक्स्ट पार्ट मिल सके। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।